हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का शेयर मार्केट रिपोर्ट यूटूब चैनल पर दोस्तो आज के वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं रेमन लिमिटेट के बारे में और दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर हम इस कम्पनी से सम्मंदित बहुत सारे अपडेट भी देखेंगे तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करिएगा लेकिन दोस्तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले मैं आप सभी लोगों से जानना चाहता हूँ कि क्या आपके पास में रेमन लिमिटेट का शेयर है या फिर नहीं है तो चलिए दोस्तो आज की वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं इस कमपनी के मार्ट केप के बारे में तो इस कमपनी का मार्ट केप 12,426 करोड रूपीज का है और कमपनी का जो कॉरंट शेयर प्राइज है ये 1,837 रूपीज 85 पैसा है कमपनी का 52 वीक का हाई 2,380 रूपीज था अब दोस्तों एक वारम company के अंदर जो shareholding का pattern है इसको हम लोग देख लेते हैं company में foreign institution की shareholding 14.5% की है company में mutual fund की हिस्सेदारी 5.74% की है और आप देख सकते हैं कि पिछले कुछ quarter से लगातार इसके अंदर mutual fund की हिस्सेदारी बढ़ रही है company के अंदर other domestic institution की हिस्सेदारी 3.04% की है और दोस्तों इनकी भी shareholding company में हमें लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है company में promoters की shareholding 49.11% की है और retail and other की shareholding company के अंदर 27.61% की है अब एक बार हम company के fundamental से देखेंगे तो company का जो PE ratio है ये 7.87 का है जबकि इस sector का जो PE ratio है ये 21.84 का है company का PB ratio 2.74 का है company का ROE 20.85% का है company का ROCE 21.87% का है ये company अपने निवेशकों को dividend देती है company का dividend yield 0.52% का है company का debt to equity 0.91 का है अब हम company के profit और loss की report देखेंगे तो पहले यहाँ पर हम company की year wise profit और loss की report देख लेते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि company ने 2024 के अंदर 1643 करोड का profit generate किया है जबकि 2023 में company ने 537 करोड का profit generate किया था यानी कि 2023 की तो लना 2024 में company ने बहुट अप्रोफित जनरेट किया है अब एक बार हम company की quarter wise profit loss के report देख लेते हैं तो हम यहाँ पर यह पाते हैं कि June 2022 में company ने 7,367 करोड का profit जनरेट किया है जबकि June 2023 में company ने 1,067 करोड का profit जनरेट किया था यानि कि जून 2023 की तुल ना जून 2024 में कम्पनी ने बहुत अच्छा profit generate किया है और दोस्तो अगर आप इस profit को ध्यान से देखेंगे जून 2024 वाले profit को तो आप यह पाएंगे कि जून 2024 में कम्पनी ने जितना profit generate किया है इतना profit तो कम्पनी ने हम कहें कि पिछले 12 सालों में total मिला के भी generate नहीं किया था यानि कि जून 2024 के अंदर कम्पनी ने बहुत ही शांदार profit generate किया है अब दोस्तो एक वाल हम कम्पनी की share market के अंदर return की report देख लेते हैं तो दोस्तो जब हम company की share market में return की report देखते हैं तो यहाँ पर दोस्तो हमें एक चीज़ दिखाई देती है कि company के share के अंदर suddenly यहाँ पर हमें बहुत बड़ी गिरावट दिखाई दे रही है तो दोस्तो आपको समझना होगा कि यह जो sudden गिरावट है यहाँ पर क्या चीज़ है आप देख सकते हैं कि 11 जुलाई 2024 को company की share के अंदर हमें 1154 रुपीज की यानि 36.6% की गिरावट देखने को मिली है तो दोस्तो यह गिरावट इसलिए है क्योंकि company जो है अपना de-merger कर रही है दोस्तो de-merger के बाद में आपको Raymond Limited की एक और company share market के अंदर दिखाई देगी जिसका नाम होगा Raymond Life Style Limited और जित्ते भी निवेशक हैं जिनके पास में Raymond Limited की 5 share हैं उन्हें 4 share Raymond Life Style Limited के मिल जाएंगे तो दोस्तो उसी कारण से 11 जुलाई 2024 को आपको यहाँ पर यह गिरावट दिखाई दे रही है अगर दोस्तो हम इस गिरावट वाजर रिपोर्ट को अलग कर देते हैं तो 16 अगस 2019 से 5 जुलाई 2024 तक अल्मोस्ट 59 मंत के अंदर इस कम्पनी ने अपने निवेशकों को 411 परसेंट का रिटन दिया है यानि कि कम्पनी ने बहुत अच्छा रिटन अपने निवेशकों को दिया है दोस्तो अभी आपने Raymond Limited से सम्मंदित आकडे देखे हैं आपने यहाँ पर देखा कि कम्पनी के अंदर हमें 5 तरह की शेर होल्डिंग देखने को मिल रही है कम्पनी का PE रेशो अच्छा है कम्पनी अपने निवेशकों को डिविडेंट भी देती है और कम्पनी का debt to equity हमें low देखने को मिल रहा है अब दोस्तों चाहे बात करें quarter wise या year wise दोनों के ही अंदर कम्पनी बहुत अच्छा profit generate कर रही है और कम्पनी ने जून 2024 के quarter में जितना profit generate किया है इतना profit तो कम्पनी ने पिछले 12 सालों के अंदर मिला कर भी generate नहीं किया था तो ये कम्पनी को point of view से एक बहुत अच्छी बात है लेकिन आपको इस चीज़ को भी deeply research करना चाहिए अगर दोस्तों बात करें कम्पनी की share market के अंदर return के बारे में अपने financial advisor की सलाह ले ले और खुद भी एक बार डीटेल में अच्छे तरीके से research और study जरूर कर लीजेगा अगर वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को like करिए आप लोगों ने वीडियो को यहां तक देखा इसके लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूँगा एक और ने वीडियो में जब तक लिए टाटा बाई